अस्सलाम वालेकुम and welcome to school of thought. आज का टॉपिक है आपकी स्क्रीन पर C S S में, P M S में, करंट अफेयर्स में, पाक अफेयर्स में ये टॉपिक आपको लाजमी देखने को मिल जाएगा, तो इसकी तैयारी बहुत अच्छे से कीजिएगा। आउटलाइन में सबसे पहले हमारे पास इंट्रोडक्शन, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे B R I को या one belt one road initiative को। चूँकि cpec को एक्सप्लेन करने से पहले ज़रूरी ये है कि आप पहले bri को एक्सप्लेन कर दें, उसके बाद हम बताएंगे कि cpec इस bri का हार्ट है। फर्दर हम बताएंगे कि चैलेंजेस हैं cpec की डेवलपमेंट में, तो कुछ नेशनल लेवल पे हैं जिसमें से पॉलिटिकल अनरेस्ट पाकिस्तान में वो है, फिर ट्रांसपेरेंसी cpec की कोई प्रोजेक्ट्स की इतनी ज़्यादा नहीं है, डिस्क्लोज़ करने से डरते हैं, हर गवर्नमेंट डरती है, वो देखेंगे। फिर उसके बाद कल्चरल डिफरेंसेस जो होंगे या हो रहे हैं उन पे बात करेंगे। फर्दर हम इसके इंटरनेशनल जो चैलेंजेस हैं उनको देखेंगे। यू एस, इंडिया और वेस्टर्न वर्ल्ड वो चाहती ही नहीं है कि cpec बने। प्रॉक्सी वॉर्स इनिशिएट की हुई हैं मुख्तलिफ मुल्कों ने हमारे मुल्क के अंदर, स्पेसिफिकली इंडिया ने, उस पर बात करेंगे। फिर terrorism at home and abroad is a threat to CPEC. Terrorism के ऊपर हम काफ़ी हद तक जो है वो काबू पा चुके हैं, लेकिन रिसेंट पी एस एक्स का जो हमला हुआ है या फिर हमारे क्लेम के मुताबिक वो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ से हुआ था, तो एक इशू फिर भी है ये। फिर हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे कि हमारे लिए एक और चैलेंज है, एक कंपेटिटर हमारा तैयार है, तैयार तो फ़िलहाल नहीं है लेकिन कंपेटिटर वो लाजमी है, चबाहर, जिस पे इंडिया काफ़ी पैसे लगा रहा है। फिर हमारे पास प्रोस्पेक्ट्स हैं कि अगर cpec बनता है तो हमें क्या क्या फ़ायदे होंगे। उसमें है एक्सेस टू अफ्रीका हो जाएगी हमें, कि हम वहाँ पे नया के नए इकोनॉमिक एडवेंचर्स कर सकते हैं। चाइना और पाकिस्तान स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, चाइना ऑलरेडी है लेकिन पाकिस्तान ज़रूर बन जाएगा। Enhancement of regional and international value of Pakistan, ज़ाहिर है कि जब हमारी जेब में पैसे होंगे, हम इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग होंगे, पॉलिटिकली गुड होंगे, गवर्नेंस अच्छी होगी, ये सारा कुछ ज़ाहिर है कि आपकी इकॉनमी के स्ट्रॉन्ग होने से होती है, तो हमें रीजनल और इंटरनेशनल वैल्यू बढ़ जाएगी हमारी। नए एवेन्यूज़ खुलेंगे हमारे लिए कनेक्टिविटी के और ट्रेड के। शिफ्ट होगा सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स का पाकिस्तान की तरफ बजाय कि वो इंडिया की तरफ हो। फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान होगी, all provinces of Pakistan would come become revenue generating units. हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता है पंजाब के अंदर, लेकिन इसके बन जाने से सारे अच्छा पैसा कमा के वफाक को देंगे, अपने जो इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करेंगे। और फर्दर हमारे पास है end of western influence of Pakistan. काफ़ी देर यू एस के अंडर आया पाकिस्तान, तो उससे अब निजात पा लेगा। नेक्स्ट हमारे पास इसमें आ जाएगा कंक्लूजन।
इंट्रोडक्शन इसका जनरल टू स्पेसिफिक नहीं, इसका मैंने स्पेसिफिक ही लिया है, और चूँकि इस किस्म के टॉपिक का जनरल टू स्पेसिफिक इतना आसानी से ना तो वो बनता है और I think कि उसमें कोई इतनी ज़रूरत भी नहीं है, लिहाजा आप इसकी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बात शुरू करते हैं। बताते हैं कि belt and road initiative start किया है दो हज़ार तेरह में, जिसमें सत्तर कंट्रीज़ हैं और cpec उसी bri का एक हिस्सा है जो कि पाकिस्तान और चाइना मिल के बना रहे हैं, जो कि काशगर नॉर्थ वेस्टर्न चाइना में है, उसको कनेक्ट करता है ग्वादर पोर्ट के साथ। उसमें रेन रोड्स, रेलवेज़ और पाइपलाइंस का प्रोजेक्ट्स हैं। फिर ये फर्दर थीसिस स्टेटमेंट पे आ गया कि हमारी इंटरनल और एक्सटर्नल जो चैलेंजेस हैं वो हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर हम cpec बनाने में कामयाब होते हैं तो ये गेम चेंजर होगा। हमारी economy, trade, regional connectivity, energy crisis, infrastructure, ये सारा कुछ बेहतर हो जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट ये कि लोगों के अंदर जो गुर्बत का एलिमेंट पाया जाता है वो भी दूर हो जाएगा। ये हमारा इंट्रोडक्शन हो गया। डेवलप करने के लिए कनेक्टिविटी करें ताकि एशिया से, अफ्रीका से, यूरोप से, और रीजनल इंटीग्रेशन करें। ये लोग बना रहे हैं bri. इससे ट्रेड डिवर्सिफिकेशन होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, एनर्जी सेक्टर्स जो हैं, पॉलिटिकल फ्लेक्सिबिलिटी जो है, वो सारा कुछ अच्छा हो जाएगा। और Middle East, Oceania, Africa, Europe, Asia, इन सारों के अंदर कनेक्टिविटी की वजह से फ्री ट्रेड जोन, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारा कुछ बेहतर होने की वजह से काम अच्छा होगा। बेसिक इम्पैक्ट इसका यही है कि हमने कारोबार करना है, हमने काम करना है, हमने इकोनॉमिक ग्रोथ लानी है। नेक्स्ट पैरा हमारा cpec के ऊपर है कि cpec है क्या। cpec हार्ट है, अगर देखा जाए तो ये वो वाहिद रूट है जो कि आसानी से चाइना को हेल्प करता है दूसरे मुल्कों के साथ कनेक्ट करने में। वो इस तरह, फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस चीज़ को समझें कि चाइना कितनी तरक्की है वो सारी ईस्टर्न साइड पे है। अप्रॉक्सीमेटली सैंतालीस परसेंट ऑफ लैंड है चाइना की वो यूटिलाइज हो रही है और टोटल कारोबार उस पर है। उसके बावजूद चाइना दुनिया की सेकंड बड़ी इकॉनमी बन चुका है।
अगर वो वेस्टर्न चाइना को यूटिलाइज़ कर ले, जो कि fifty three percent of the land बनता है, तो वो कितना आगे निकल सकता है हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। लिहाजा इसके लिए उसने ये तीन हज़ार किलोमीटर का रोड नेटवर्क, रेलवे पाइपलाइन का ये सारा कुछ पाकिस्तान में शुरू किया है। ये डायरेक्ट एक्सेस देता है अरेबियन सी को। अरेबियन सी के साथ लगता है पर्शियन गल्फ। पर्शियन गल्फ में से ट्वेंटी परसेंट ऑफ एनुअल जो ऑयल है, ऑयल डिमांड है या ऑयल सप्लाई है, वो वहाँ से फ्लो करती है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के थ्रू। फर्दर नीचे आ जाए मिडल ईस्ट लगता है और उससे नीचे आ जाए अफ्रीका लगता है। यानी कि ये वो शॉर्टेस्ट रूट है जो चाइना के पास अवेलेबल है, जो कि रिसोर्स रिच कंट्रीज़ के पास जा सकता है। और अगर इससे थोड़ा सा ऊपर चले जाएं तो सी ए आर आ जाते हैं, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स, जिनके पास बहुत ज़्यादा तेल मौजूद है। तो सारी गेम इस वक्त रिसोर्सेज की है, आसानी से उन तक रीच की जाए, वहाँ पे काम किया जाए, उनको इस्तेमाल किया जाए ताकि इकोनॉमिकली ग्रो किया जा सके। अब इसके लिए इन लोगों ने ग्वादर का पोर्ट बनाया, खुंजराब पास गिलगित बल्तिस्तान, जिनजियांग को कनेक्ट होगा, ये सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं। पाकिस्तान टेरिटरी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो जाएगी, एग्रीकल्चरल मॉडर्नाइजेशन हो जाएगी। यहाँ पे cpec जो है वो चाइना की स्ट्रेटजी है वेस्टर्न रीजन को डेवलप करने। पैरा नंबर थ्री हमारा जो है वो टोटल जनरल है कि चैलेंजेस तो हैं, लेकिन चैलेंजेस को एक बंदे ने जिनका नाम डॉक्टर लुआन जियांग है, आप इनका इस वक्त देख लीजिएगा कि ये ऑफिस होल्ड कर रहे हैं कि नहीं। अगर नहीं होल्ड करे तो इनके नाम के साथ एक्स या फिर फॉर्मर लगा दीजिएगा। तो इन्होंने ये कहा था कि पॉलिटिकल अनरेस्ट, सिक्योरिटी सिचुएशन और एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज जो है ना वो सिग्निफिकेंट चैलेंजेस हैं कॉरिडोर के कंप्लीट होने के अंदर। तो कुछ इंटरनल एंड एक्सटर्नल हैं, लेकिन ये वाइस इंटरनेशनल डिपार्टमेंट के जो भी हैं इन्होंने ये कहा कि ये तीन सबसे सिग्निफिकेंट हैं। इसमें ये पॉइंट डिस्कस होगा कि पॉलिटिकल अनरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर। हम अच्छे से जानते हैं कि हमारे पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री रूल डेमोक्रेटिक रूल से काफ़ी ज़्यादा रहा है। दो हज़ार आठ तक मुशर्रफ साहब रहे, उसके अलावा जनरल ज़िया साहब, जनरल अयूब साहब, जनरल याह्या साहब, ये सारे काफ़ी काफ़ी टाइम हमारा ज़ाया कर गए। अब बात करते हैं डेमोक्रेटिक रूल की। दो हज़ार आठ से चला हुआ डेमोक्रेटिक रूल तीन गवर्नमेंट दो हज़ार अठारह तक अपने प्रोसीजर के तहत चेंज हुई, लेकिन हर गवर्नमेंट दूसरी गवर्नमेंट की लेग पुलिंग करती है। जब दो हज़ार तेरह में पीपल्स पार्टी ने ये स्टेप लिया तो नून लीग को बड़े कंसर्न्स थे कि ये पता नहीं क्या कर रहे हैं। फिर उसके बाद बाकी पार्टीज़ को कंसर्न्स होने शुरू हो गए कि ये क्या कर रहे हैं। अब पी टी आई जब आई है तो आपको अच्छे से याद होगा कि शुरू के छः माह या शायद ज़्यादा टाइम तक हमारी कोई बातचीत चाइना के साथ नहीं हुई और तकरीबन तमाम प्रोजेक्ट cpec के रोक दिए गए थे। तो एक flagship प्रोजेक्ट है, एक प्रोजेक्ट ऐसा जो आपके मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जाने वाला है, आपने उसको रोक दिया। ये सारा कुछ क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर पॉलिटिकल अनरेस्ट है, स्टेबिलिटी नहीं है।
नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है ट्रांसपेरेंसी का, कि cpec को लेके हमारी इतनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी नहीं है, जिसकी वजह से बहुत सारे पॉलिटिकल शक शुबहात जो हैं वो जन्म ले रहे हैं। खान साहब भी बहुत चीखते होते थे जब तक वो हुकूमत में नहीं थे कि आप लोग पब्लिक नहीं करते, जितनी ट्रांसपेरेंसी इस टॉपिक के ऊपर या इस प्रोजेक्ट के ऊपर चाहिए उतनी हमें अवेलेबल नहीं है, और नून लीग जो है वो कुछ भी नहीं बोलती थी आगे से। इसी तरह के कुछ कंसर्न ए एन पी के रहे हैं, बलोच नेशनलिस्ट के रहे हैं, फिर जे यू I F के, पी टी I के भी तब तक थे जब तक वो अपोजिशन में थी। अब चूंकि वो गवर्नमेंट में आ गए हैं तो वो भी नहीं ट्रांसपेरेंसी रखते। वो कहते हैं कि चाइनीज़ प्रेसिडेंट नहीं चाहते कि हम इसे ट्रांसपेरेंट करें या इसमें क्या लागत लग रही है, क्या काम किस तरह हो चुका है, हम नहीं बताना चाहते क्योंकि ऐसा हमें चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने कहा है। और इसके पीछे वजह यह है कि चाइनीज़ प्रेसिडेंट खुद नहीं चाहते कि हम अगर फैक्ट्स एंड फिगर्स या कंप्लीट ट्रांसपेरेंट इसे कर देते हैं तो दुनिया की नज़रों में ना आए हम। स्पेसिफिकली आप अच्छे से जानते हैं कि यू एस और चाइना की जो अपने मसले मसाइल हैं ट्रेड वॉर्स के और हर किस्म के मसले मसाइल, तो उस चीज़ को केटर करने के लिए चाइनीज़ प्रेसिडेंट नहीं चाहते। और फिर मजबूरी ये है कि हमारे जो यहाँ की गवर्नमेंट है वो भी नहीं चाहती। हम लोग सिर्फ शोर करते रह जाते हैं या शक करते रह जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है कल्चरल डिफरेंसेस का। ज़ाहिर है कि चाइनीज़ लोग और हैं, उनकी बोली और खाने और उनका रहन सहन और हम लोग और हैं। तो ऐसे में हमें इस चीज़ को अच्छे से कैटर करना पड़ेगा कि चाहे वो यहाँ पे आके काम कर रहे हैं, वो लोग अपनी कॉरपोरेशंस बना रहे हैं, हम उनके अंदर जॉब कर रहे हैं या उनके साथ मिलके पार्टनरशिप कर रहे हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि वो लोकल कल्चर को वो लोग समझें, क्योंकि काम आके वो कर रहे हैं। हमारा तो ये मुल्क है, हम उनका कल्चर कुछ हद तक समझ सकते हैं या हम उनकी लैंग्वेज कुछ हद तक समझ सकते हैं, लेकिन कम्प्लीटली नहीं समझ सकते, क्योंकि जो भी दूसरी कंट्री के अंदर शिफ्ट होता है मजबूरी उसकी होती है कि वो उस कल्चर को, उस लैंग्वेज को, उन चीज़ों को समझे। तो लिहाजा अगर हम दोनों पार्टीज़ इस कल्चर को नहीं समझते, ना वो समझते हैं ना हम समझते हैं, तो फिर हमारा मिल के काम करना इतना आसान नहीं है। वो सारा कुछ हम इस जो पैरा के अंदर डिस्कस कर जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है कि यू एस, इंडिया और वेस्टर्न वर्ल्ड जो है वो अगेंस्ट है cpec के। यू एस इसलिए अगेंस्ट है कि यू एस नहीं चाहता कि चाइना नंबर वन इकोनॉमी बने, और अगर उसकी इकोनॉमी पे इतनी ग्रिप हो गई है और वो वेस्टर्न चाइना को डेवलप कर लेता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो जल्द से जल्द क्लेम भी कर ले, इंटरनेशनली क्लेम भी कर ले कि मैं नंबर वन इकोनॉमी हूँ। इंडिया रीजनल इश्यूज़ की वजह से नहीं चाहता, उसके अलावा उसका साथ यू एस बहुत ज़्यादा दे रहा है। तो यही हमने इस पैरा के अंदर मेंशन किया कि इंडिया cpec को नहीं पसंद करता, इन लोगों को ये लोग ये चीज़ चुभ रही है। उसमें इंडिया, इसराइल, यू एस और वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ भी सारे शामिल हैं। यहाँ तक कि इनके ख़िलाफ़ लॉबिंग भी हो रही है और इसको वेस्टर्न मीडिया ने वन रोड वन बेल्ट की जगह one debt one trap consider किया था। ये सारा कुछ हमने इस पैरा के अंदर डिस्कस कर दिया कि ये चैलेंजेस हैं हमारे cpec की बना बनने में।
नेक्स्ट पॉइंट है proxy wars initiated by the rivals have created unrest. हम इस चीज़ को बड़े अच्छे से समझते हैं कि कोई भी स्टेट है ना, उसके अंदर कुछ हद तक प्रॉक्सी वॉर या इंटेलिजेंस एजेंसीज दूसरी कंट्रीज़ के इन्वॉल्व हो जाती है। तो ऐसे हर मुल्क के साथ हो रहा है, ये नहीं है कि अमेरिका है तो उसके साथ नहीं हो रहा, उसके साथ भी हो रहा है, हर कंट्री के साथ हो रहा है। लेकिन हमारा जो राइवल, डायरेक्ट राइवल है, वो ख़राबी ज़्यादा कर रहा है। तो यहाँ पे हमने वो बताया कि अमेरिकन सी आई ए, इजरायली मोसाद और रॉ कंटिन्यूसली जो है वो असिस्ट कर रही है मिलिटेंट ग्रुप्स को। स्पेशली अगर हम नज़र दौड़ाएं तो हमें कुलभूषण यादव साहब नज़र आते हैं। साहब अब उनके साथ लगाना कुछ अच्छा तो नहीं है, खैर वो उन्होंने अनरेस्ट क्रिएट करने की, टेररिज्म करने की कोशिश की थी बलोचिस्तान के अंदर, और सब नेशनलिस्ट जो ग्रुप्स हैं उनको काफ़ी इश्तियाल अंगेज़ी भी होती रही है, प्रोविंसेस के अंदर ये इश्यूज़ रहे हैं, और उसके अलावा टेररिज्म एक्ट भी ये लोग करते रहे हैं। तो ये प्रॉक्सी वॉर हम पे मुसल्लत की हुई है कुछ मुल्कों ने, जिसकी वजह से हमारी cpec को ख़तरा है, उसके बनने में या उसकी तरक्की में या उसकी कंप्लीशन में चैलेंज है। नेक्स्ट हमारे पास है पैरा नाइन। पैरा नाइन के अंदर terrorism at home and abroad is a threat to CPEC. अगर हम टेररिज्म की बात करें तो हम काफ़ी हद तक दो हज़ार चौदह के सानहे के बाद इसे अपरूट करने में कामयाब हो चुके हैं। हमने बहुत सारी जानें दी, वॉर और टेरर में भी बहुत सारा नुकसान किया, लेकिन अल्लाह का शुक्र है हम इसमें काफ़ी हद तक कामयाब हो गए हैं। लेकिन फिर भी जहाँ प्रॉक्सी वॉर्स है वहाँ पे टेररिज्म ग्रुप्स हैं, नेटवर्क्स हैं, उनको कोई ना कोई सपोर्ट कर रही है, कोई ना कोई कंट्री तो उनकी मदद को है। तो वो अगर cpec को लेके बात की जाए तो वो ख़तरा है। दो हज़ार सोलह के अंदर जो इंजीनियर्स थे, चाइनीज़ इंजीनियर्स थे, उनके ऊपर भी हमला हुआ था। सिंध सेपरेटिस्ट वगैरह उन लोगों ने किया था। नेशनलिस्ट एक्सट्रीमिस्ट जो लोग हैं या रिलीजन एक्सट्रीमिस्ट जो लोग हैं, वो इस किस्म के लोगों की जो कम्युनिटी होती है उनके सेंटिमेंट्स को ये जो दूसरे मुल्क हैं बड़े आसानी से हवा दे देते हैं। तो ये लोग टेररिस्ट एक्सट्रीमिस्ट किसी भी किस्म के हों, ये हमारे लिए बहुत बड़ा ख़तरा है, हमारे cpec के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। इनको केटर करते हुए हमें अपनी जो डेवलपमेंट है उसकी तरफ ध्यान देना है। नेक्स्ट पैराग्राफ हमारे पास है ईरानियन पोर्ट ऑफ चबाहर का। हमारे साथ चबाहर का पोर्ट बन रहा है और इसको फंड कर रहा है, हमें फंड कर रहा है चाइना, इंडिया फंड कर रहा है चबाहर को। अगर चबाहर बन जाता है तो वो हमारा डायरेक्ट कंपेटिटर है और वो हमसे भी कुछ किलोमीटर या कुछ माइल्स करीब है पर्शियन गल्फ से, लिहाजा ये हमारा डायरेक्ट कंपेटिटर है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान के cpec के ऊपर काम काफ़ी हद तक ज़्यादा हो चुका है बनिस्बत चबाहर के, क्योंकि इंडिया के पास उतनी फंडिंग्स नहीं है। उन्होंने भी अपना टैक्स का पैसा लगाना है, अपने लोगों का पैसा लगाना है इसकी डेवलपमेंट के ऊपर, और चाइना ने भी लगाना है, और इन दोनों इकॉनमीज़ का कोई कंपैरिजन है ही नहीं।
लिहाजा ये एक हमारा डायरेक्ट कंपेटिटर है, उसको केटर करना या उसके साथ काम करना, कुछ हद तक ईरान हमारे साथ काम करने को तैयार भी है चूँकि उसका भी इंटरेस्ट है गैस पाइपलाइंस को लेके, तो लिहाजा एक कॉमन इंटरेस्ट नज़र तो आता है। लेकिन अगर चबाहर पोर्ट बनता है तो वो हमारे लिए डायरेक्ट कंपटीशन का बायस बन सकता है। अगर हम पहले बना लेते हैं तो हमें बहुत बड़ी जो एज मिल जाएगा वो ये है कि जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं उनका रुझान हमारी तरफ हो जाएगा, वो हमारी तरफ लाजमी आएंगे। प्रोस्पेक्ट्स फॉर cpec, ये पैराग्राफ मैं पढ़ देता हूँ चूँकि ये आपको कहीं मिलेगा नहीं। Access to Africa for new economic adventures. Africa is one of the resource-rich yet unexplored areas of the world. The continent is in the hold of absolute poverty. China plans not only to access the energy resources from the Middle East and C A R, but it is also ambitious to avail the cheap resources and labor resources of Africa. हम अच्छे से जानते हैं कि अफ्रीका एक बहुत ही अंडर डेवलप्ड कंट्री है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा गुर्बत है, लेकिन वहाँ पे रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं। हमें वहाँ से डायमंड्स मिलते हैं, हमें वहाँ से कोयला मिलता है, हमें वहाँ से और मुख्तलिफ़ किस्म के मादनियात मिलती हैं, जैसे कि अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूँ वहाँ से आपको कोकोआ बहुत मिलता है, फिर आपको कॉफ़ी वहाँ से मिलती है, काफ़ी रिसोर्सेज हैं। इन डेप्थ मैं नहीं जाऊँगा। तो हम इस चीज़ पे डिस्कस कर रहे हैं कि चाइना ये चाहता है कि हम ना सिर्फ मिडल ईस्ट और सी ए आर के रिसोर्सेज फ़ायदा उठाएं, बल्कि हम अफ्रीका के रिसोर्सेज से भी फ़ायदा उठाएं। वहाँ पे चीप लेबर भी है, वो उससे भी फ़ायदा उठा सकते हैं। और ये भी कहा जाने लगा है कि चाइना अपना चाइना बना रहा है अफ्रीका को। इससे बात से या इस चीज़ से क्या मुराद है? यू एस ए ने और यूरोपियन कंट्रीज़ ने अपनी फैक्ट्रीज लगाई चाइना में, क्योंकि वहाँ पे चीप लेबर थी। ये लोग काम करते रहे और काम कर करके काम सीख लिया, सीख के अपना सेटअप बना लिया। अब यही चीज़ वो इम्प्लीमेंट करना चाह रहा है अफ्रीका के साथ, क्योंकि अब वहाँ पे चाइना के अंदर जो मिडल इनकम लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं और जो पुअर पीपल हैं वो ख़त्म हो चुके हैं काफ़ी हद तक। लिहाजा वो उस कंट्री के अंदर जाके उसको अपना चाइना बनाने की कोशिश कर रहा है, वहाँ पे चीप लेबर लेके उनसे ज़्यादा फ़ायदा उठाएगा। ज़ाहिर है कि सस्ती चीज़ बनेगी और बिकेगी वो पूरे रेट पे, तो प्रॉफिट्स ज़्यादा होंगे। ये एक उनका थॉट है। इंडस्ट्रियल, टेक्नोलॉजिकल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी उस कॉन्टिनेंट में भी और रेवोल्यूशन आएगी वर्ल्ड ट्रेड के अंदर। ज़ाहिर है कि इतना बड़ा हिस्सा, उससे वो लोग फ़ायदा भी उठाएंगे, हम लोग फ़ायदा भी उठाएंगे, तो फिर आपका वर्ल्ड ट्रेड काफ़ी हद तक इन्हांस कर जाएगा।
पैरा नंबर ट्वेल्व है हमारे पास और इसके अंदर हमने ये डिस्कस किया है कि चाइना और पाकिस्तान स्ट्रेटेजिकल इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ बन जाएंगी अगर पाकिस्तान चाइना को अलाउ करता है अपनी नेवल बेस, जिस पे काफ़ी हद तक काम हो भी रहा है, वो बना ले ग्वादर पोर्ट के ऊपर, और जिसकी वजह से वो एशिया पैसिफिक रीजन के अंदर अपना इन्फ्लुएंस बना सकती है। सी बी एस न्यूज़ ने सम वेस्टर्न, जिसमें <clears throat> कुछ वेस्टर्न डिप्लोमेट्स थे, उन्होंने ये कहा कि ये एक काउंटर एफर्ट होगी यू एस का इन्फ्लुएंस कम करने के लिए एशिया पैसिफिक रीजन में। एशिया पैसिफिक रीजन को अच्छे से समझिएगा क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं C S S twenty twenty के अंदर, और ये रीजन स्टार्ट होता है एशिया से लेके नीचे आपके ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड इन एरियाज तक। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास ये है कि अभी तो हमने बात की थी दोनों की, अब हम बात करेंगे रीजनल और इंटरनेशनल वैल्यू पाकिस्तान की बढ़ जाएगी। वो किस तरह बढ़ जाएगी कि ज़ाहिर है कि हमारे मुल्क के अंदर जब कारोबार अच्छा होगा, unemployment, inequity, poverty, under developed provinces, ये सारा कुछ सही हो जाएगा तो फिर हमारे इकोनॉमिक वैल्यू बढ़ जाएगी। इकोनॉमिक वैल्यू बढ़ने की वजह से रीजन में हमारी वर्थ बढ़ जाएगी और ना सिर्फ रीजन के अंदर बल्कि इंटरनेशनली भी हमारी पाकिस्तान की वैल्यू वो काफ़ी बढ़ जाएगी। हम नए विस्टाज ओपन करने वाले हैं ट्रेड के लिए, कॉमर्स के लिए, बिलियंस ऑफ पीपल को हम कनेक्ट करेंगे अपनी कंट्री के थ्रू। हमारी इकोनॉमी जो है वो स्ट्रॉन्ग करके हमें इन्फ्लुएंशियल बनाएगी। ये सारा कुछ हमने इस पैरा के अंदर डिस्कस किया है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास ये है कि opening new avenues of connectivity and trade. पिछले कुछ सालों में हमारा बायलेटरल ट्रेड चाइना के साथ काफ़ी अच्छा हो गया है और चाइना हमारा एक बड़ा जो है वो पार्टनर बन चुका है ट्रेड को लेके। लिहाजा हम दो मुल्कों का जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं। तो हम दोनों मुल्कों के अलावा वो तमाम मुल्क जो हमसे जुड़ेंगे उनका ट्रेड भी काफ़ी अच्छा होगा। देखें, हर कंट्री एक्सेस चाहती है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, यानी कि फर्दर आगे जाके पर्शियन गल्फ तक आसानी से वहाँ तक रीच करे, आसानी से उनसे तेल वगैरह आसानी से मिल सके उन्हें। इसी तरह जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक हैं वो सारी की सारी लैंडलॉक कंट्रीज़ हैं और वो भी एक्सेस चाहती हैं कि वो समंदर तक आएँ ताकि वो भी अपने वहाँ से ट्रेड वगैरह कंडक्ट कर सकें। तो हम वो चीज़ फराहम कर रहे हैं। इसमें मज़ीद लिखा है कि बारह हज़ार किलोमीटर का रूट जो मिडल ईस्ट का चाइना को पड़ता है ऑयल सप्लाईज के लिए वो कट हो जाएगा। वो किस तरह कट होगा? इस वक्त मौजूदा ऑयल इनका आता है सारा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से निकल के जाता है फर्दर, वहाँ से ये जाता है Strait of Malacca, Strait of Malacca से ये साउथ चाइना सी में, और साउथ चाइना सी से वो कनेक्ट होता है ईस्टर्न चाइना साइड पे। जब इतना लंबा रूट, आप इसको मैप पे लाजमी देखिएगा, जब इतना रूट लंबा रूट कट होके स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से डायरेक्ट आपके ग्वादर पोर्ट पे, ग्वादर पोर्ट से सीधा जिंजियांग पहुंचेगा या काशगर पहुंचेगा, तो वो उनको बहुत फिजिबल है। कुछ हज़ार किलोमीटर का है ये, तो बारह हज़ार का बहुत ज़्यादा है। उसमें नंबर ऑफ डेज भी होते हैं। सेकेंडली अगर हम एक और पॉइंट देखें, साउथ चाइना सी में ऑल्दो बहुत सारे इश्यूज हैं, लड़ाई झगड़े हैं छोटे छोटे आइलैंड्स को लेके, कंट्रीज़ को, फिलीपाइंस के और जापान के भी। जापान का भी ऑयल सप्लाई सारी की सारी स्ट्रेट ऑफ मलक्का के थ्रू गुजरती है। अब इन केस अगर आपको इस बात का भी बड़े अच्छे से इल्म होगा कि चाइना और जापान जो है वो राइवल्स हैं, वो आज से नहीं, वो काफ़ी सदियों से राइवल्स हैं। और उसके अलावा जापान यू एस का अलाई भी है। तो अगर इन केस कोई इशू बनता है इन दो कंट्रीज़ के दरमियान, तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का को आसानी से ब्लॉक करके चाइना अपने अपना जो एम है ना, या अपनी जो वो ऑयल वगैरह या ट्रेड वगैरह, वो आसानी से कंडक्ट कर सकता है उस तरह, और टफ टाइम दे सकता है जापान को। अब जैसे कि हमने पहले मेंशन किया कि चबहार वाले पॉइंट में अगर वो बन जाता है तो वो हमारा कंपेटिटर तो है, लेकिन हम चूँकि इसके ऊपर काम ज़्यादा कर रहे हैं, हमारा फंडिंग अच्छी कंट्री या अच्छी इकोनॉमी कर रही है, तो हम जल्दी इसको बनाने में कामयाब हो जाएंगे। और जब ये कामयाब हो जाएगा तो जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं उन्होंने तो एक्सेस करनी करनी है ना अरेबियन सी को, वो कहाँ से करेंगे अपने ट्रेड के लिए या अपने रिसोर्सेज को मीट करने के लिए? वो पाकिस्तान के थ्रू करेंगे। तो इसमें चांसेस ये हैं कि the strategic partnership between Pakistan and China has upset India that openly voiced its opposition and even Prime Minister Premier Narendra Modi pressed the President of China during the visit. मतलब वो हर वक्त अपने ये मसले मसाइल करते रहते हैं। फ़ायदा इसमें ये है कि हम इसे जल्दी बना लेते हैं तो सी ए आर को हम एक्सेस दे सकते हैं कि वो यहाँ आएँ, खुद भी कारोबार करें और हमें भी वो शर्फ बख्शें ताकि हम भी अमीर हो सकें। पैरा नंबर सिक्सटीन है हमारे पास, जिसके अंदर हमने बात की कि development of economic economic development of Pakistan होगी। देखें, अब जब हम सारा कुछ बयान कर रहे हैं तो हमारी पॉवर्टी जब बेहतर होगी, हमारे मिडिल इनकम लोग बढ़ जाएंगे, कारोबार यहाँ पे ज़्यादा होगा, अल्टीमेटली हमारी जी डी पी बढ़ जाएगी। और जी डी पी एक बहुत बड़ा फैक्टर है या सबसे बड़ा फैक्टर है हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। उसके अलावा एक और हमें फ़ायदा ये होगा जो हमारे ऊपर सालों से एक इल्ज़ाम, एक बदनुमा दाग बिला वजह का लगाया हुआ है इंडिया ने, क्योंकि वो इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग कंट्री है और उसकी बात दुनिया सुनती भी है। उसकी एक मिसाल मैं आपको ये भी दूंगा कि सार्क की मीटिंग एक साल पाकिस्तान में होनी थी गालिबन दो हज़ार अठारह में कि उन्नीस में, तो उन्होंने वो नहीं होने दी। क्यों? क्योंकि बहुत बाकी जो सार्क की कंट्रीज थी उनका मेजर ट्रेड इंडिया के साथ था और वो इस चीज़ में अपना इन्फ्लुएंस दिखा गया। तो यहाँ पे यही बात की कि हम जो अपना एपी सेंटर ऑफ टेररिज्म का हम पे एक ब्लेम लगाया हुआ है ना इंडिया में, मोस्ट डेंजरस कंट्री या फेलिंग स्टेट का ब्लेम पे लगा हुआ है, वो सब कुछ साफ हो जाएगा। ज़ाहिर है कि जब हमारे पास पैसे होंगे, हम कारोबार अच्छा होंगे, हम इकोनॉमिकली स्ट्रांग होंगे, लोग हम हमारे साथ काम करना चाहेंगे, जुड़ना चाहेंगे, तो ये हमारी सारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी। इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मैंने इकोनॉमिक essay में एक मेंशन किए थे, चार फैक्टर्स मेजर होते हैं उसके लिए। आपके पास रिसोर्सेज हों, आपके इंफ्रास्ट्रक्चर हो, आपके जो है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हो, और अब जो बन चुका है ना इंपॉर्टेंट, वो टेक्नोलॉजी बन चुका है। तो ये सारा कुछ इंशाअल्लाह ताला हमारे मुल्क में होगा।
फर्दर ये है, जैसे कि अभी हम जानते हैं अच्छे से कि इस वक्त सबसे ज़्यादा कमाई जो होती है वो पंजाब के अंदर होती है, हर लिहाज से, जॉब्स हो, पॉपुलेशन हो, हर चीज़ इस वक्त पंजाब के अंदर भरी पड़ी है। लेकिन जो हमारा सबसे ज़्यादा रकबा है, हमारा बलोची भाई, हमारा बलोचिस्तान सबसे ज़्यादा रकबा उसका है, लेकिन वहाँ पे आबादी कम है, उस एरिया को एक्सप्लोर नहीं किया गया। सिमिलरली हमारे जो फेडरल एरियाज़ थे, जिन जो कि अब के पी के का हिस्सा बन चुके हैं, फेडरल एडमिनिस्ट्रेड एरियाज़ थे फाटा के, तो उनके अंदर भी काफ़ी मादनियात हैं, टूरिज़्म के अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बहुत सारी और चीज़ें हैं, वो सारी की सारी नज़र आएंगी, वो सारी की सारी खुलेंगी क्योंकि हमें एक्सेस दी जा रही है। यहाँ पे कराची लाहौर का, हवेलियाँ मोटरवे का, ग्वादर पोर्ट एक्सप्रेसवे का, फिर ग्वादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का, कराची सक्खर मोटरवे का, मतलब बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट है जो कि आसानी पैदा कर लेंगे। ना सिर्फ हम एनर्जी के ऊपर काम करेंगे, फाइनेंस, बैंकिंग इंडस्ट्री, एजुकेशन, हर चीज़ के ऊपर काम होगा। उसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट, जिसके पीछे खान साहब भी काफ़ी देर से पड़े हुए हैं, टूरिज़्म का। ज़ाहिर है कि जब इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया, रोड्स रेलवेज़ बन चुकी हैं, लोगों की एक्सेस है, तो हम इंटरनेशनली प्रमोट कर सकते हैं अपने टूरिज़्म को। और टूरिज़्म का आपने जहाँ पे भी कहीं लिखना हो तो एक स्लोगन याद रखिएगा लाजमी, काफ़ी साल पहले ऐड चलती होती थी मलेशिया की, मलेशिया ट्रूली एशिया, इस किस्म का हम स्लोगन बना के पाकिस्तान का कोई भी वो चलाएंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट पैराग्राफ हमारे पास है पैरा अठारह, लास्ट पैराग्राफ है ये, एंड ऑफ वेस्टर्न इन्फ्लुएंस। हम पाकिस्तान में काफ़ी देर तक अमेरिकन इन्फ्लुएंस के अंडर रहे हैं और इस चीज़ को हम बड़े अच्छे से जानते हैं कि हम शायद ना कूदते सोवियत यूनियन की वॉर में, कुछ हमारे इंटरेस्ट भी थे, लेकिन अमेरिकन्स भी ये चाहते थे कि हम इस वॉर में उनका साथ दें। उसके बाद जो नेक्स्ट बात आ जाती है वॉर ऑन टेरर की, जो कि इन्होंने अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ इनिशिएट की। हम उसका भी हिस्सा नहीं बनना चाहते, लेकिन हमें धक्के से बना दिया गया, क्योंकि एक बात है कि आप जिससे ले के खाते हो या जिसके आप मकरूज़ हो, आपको उसकी कहीं ना कहीं कोई ना कोई बात माननी पड़ती है। तो हम पे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहा है अमेरिकन्स का, यूरोपियंस का तो इतना नहीं रहा, लेकिन अमेरिकन्स का स्पेसिफिकली बहुत ज़्यादा रहा है। उस चीज़ को केटर हम कर लेंगे जब हम खुद अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे और हमें किसी से ले के अपना गुजारा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो डेफिनेटली फ़र्क तो हम पे काफ़ी ज़्यादा पड़ जाएगा। ये सारा कुछ हम इसमें डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है, अब बात आ जाती है कंक्लूजन की। कंक्लूजन में यही लिखा है कि cpec game changer है, मिलियंस की जो है वो ज़िंदगी बदल देगा, गुर्बत से निकाल लेगा। उसके बाद ये प्रोजेक्ट जो है कंस्ट्रक्शन को, टेक्सटाइल मिल्स को, इंडस्ट्रियल पार्क्स लगेंगे, कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स होगी, इंस्टॉलेशन ऑफ न्यूक्लियर रिएक्टर्स होंगे, रोड्स, रेलवेज, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, people will also take ownership of this project. मतलब ये कि हमने सारी वो चीज़ें चंद लाइनों में लिख दी कि हमारा यहाँ पे ये काफ़ी कुछ होने वाला है cpec की वजह से। फुली इक्विप्ड हॉस्पिटल्स होंगे, टेक्निकल वोकेशनल ट्रेनिंग्स होंगी, उसके बाद हमारे पास water supply distribution under develop areas उनको फराहम किया जाएगा, न्यू टेक्नोलॉजी होगी। एग्रीकल्चर के ऊपर मैंने इसमें नहीं लिखा, वो आप पॉइंट लाजमी लिखिएगा कि न्यू टेक्नोलॉजी ऑफ जो एग्रीकल्चर है वो हम इंट्रोड्यूस करा लेंगे। उसके बाद although at present Pakistan and China are faced with national and international challenges in completing these mega projects, yet upon its completion the benefits would be much more than the sufferings. बेशक इस वक्त हम मसले मसाइल में हैं, कुछ इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं, लेकिन जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो हमें इसके जो बेनिफिट्स मिलेंगे वो हमारी जो इस वक्त की बर्दाश्त या इस वक्त के चैलेंजेस हैं उन सबको भुला देगा और हमें काफ़ी इससे फ़ायदा मिलेगा। I hope आपको काफ़ी हद तक इस essay की समझ आ गई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।